दोस्तों, Haryana के Faridabad में स्थित मंगरबानी पहाड़ी जंगल यानी कि हिल फॉरेस्ट में cave paintings मतलब गुफा चित्र को डिस्कवर किया गया। पुरातत्वविदों ने बताया कि अनुमानतः यह गुफा चित्र एक लाख वर्ष पुराना हो सकता है, मतलब यह चित्र पूरा पाषाण काल के हो सकते हैं और यह इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अब तक का लार्जेस्ट पैलियोलिथिक साइट मतलब पूरा पाषाण स्थल हो सकता है, जिसे हाल ही में खोजा गया है। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं वह लोकेशन जहां पर लार्जेस्ट पैलियोलिथिक साइट को खोजा गया है, उसके बाद आगे जानेंगे इसके बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर इस मैप में आप देख पाएंगे यह देश की राजधानी दिल्ली और इसी से लगे हुए है Haryana. नई दिल्ली के साउथ में यहाँ पर गुरुग्राम और यहाँ पर है Faridabad डिस्ट्रिक्ट। तो Faridabad के पश्चिम हिस्से में यहाँ पर मंगरबानी है। ये जो मंगरबानी का एरिया है और इसके आसपास का जो एरिया है जिसमें कुछ भाग गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट का आता है, ये सब पहाड़ी जंगल हैं। तो इन्हीं पहाड़ी जंगल में ये जो पूरा पाषाण काल की पेंटिंग है खोजी गई है। इन पेंटिंग्स को ऑब्जर्व किया है एक लोकल इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट ने जिनका नाम है सुनील हरसाना। सुनील हरसाना ने नोटिस किया कि यहाँ की गुफा की दीवार पर कुछ आर्ट वर्क है। पहले इन्होंने उसे समझने की कोशिश करी और फिर इसका फोटो क्लिक करके सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। इन तस्वीरों पर नजर पड़ी Haryana archaeology and museum department की। तो Haryana आर्कियोलॉजी और म्यूजियम डिपार्टमेंट ने इस लोकेशन का सर्वे करने को डिसाइड किया। लोकेशन का स्टडी करने के बाद आर्कियोलॉजिस्ट ने पाया कि यहाँ पर जो cave painting है वह लगभग एक लाख वर्ष से पंद्रह हजार वर्ष पूर्व की हो सकती है। यहाँ पर कुल चार हज़ार आठ सौ हेक्टेयर ऑफ एरिया का सर्वे किया गया। यहाँ पर जो पेंटिंग है उनको एनालाइज किया गया और पाया गया कि इसका जो डिज़ाइन है वह बिल्कुल यूनिक है और यह गुफा के अंदर है जहाँ पर मोस्टली चमगादड़ रहती हैं। इन गुफा चित्रों की तुलना विश्व प्रसिद्ध Bhimbetka गुफा चित्रों से भी की जा सकती है। इसके अलावा दोस्तों शोधकर्ताओं को यहाँ पर आठवीं और नौवीं शताब्दी तक निवास संबंधी प्रमाण भी प्राप्त हुए हैं। यहाँ खुले मैदानों के साथ साथ रॉक शेल्टर से पाषाण युग के उपकरण मिले हैं। ये गुफाएं ऐसे क्षेत्र में हैं जहाँ पर पहुंचना अपेक्षाकृत काफ़ी मुश्किल है और संभवतः यही कारण है कि ये गुफाएं चित्र अभी तक यथास्थिति में बने हुए हैं। मंगर के अलावा इसके आसपास के जो क्षेत्र हैं जैसे यहाँ पर ये जो शेलाखरी है, धौज है, कोट, तेथर, दमदमा आदि जगहों को भी आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट की टीम एक्सप्लोर करेगी। इसके अलावा डिपार्टमेंट यह भी प्लानिंग कर रहा है कि इसको एक प्री हिस्टोरिक इको फॉरेस्ट में कन्वर्ट कर दिया जाए, जिससे कि इस एरिया में जो माइनिंग और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी है उन पर पाबंदी लग जाए और इन प्रागैतिहासिक चित्रों को डैमेज होने से रोका जा सकेगा। तो दोस्तों यह पहली बार है जब Haryana में इतने बड़े स्तर पर गुफा चित्र और रॉक कला के नमूने एक साथ पाए गए हैं। हालांकि पूरा पाषाण काल के औजारों की पहचान अरावली के कुछ हिस्सों में पहले भी की जा चुकी है। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching and please subscribe this channel for more informative videos.